Mastoidectomy. Mastoidectomy वो ऑपरेशन का नाम है जिसमें हम ड्रिल करके कान के अंदर की इन्फेक्टेड हड्डी को हटाते हैं और इस दौरान अगर ज़रूरत हो तो नया पर्दा भी लगाते हैं जो टिम्पेनोप्लास्टी है। तो mastoidectomy विद टिम्पेनोप्लास्टी ये पूरे ऑपरेशन का नाम हो जाता है। अगर आपको इस किस्म की कान की बीमारी है जिसमें बीमारी अंदर ही अंदर फैल रही है, आपकी हड्डी गल रही है, आपके कान में फाउल स्मेलिंग डिस्चार्ज है, सुनने में थोड़ी कमज़ोरी है और बार बार अगर आपको जुकाम लग जाए या कान में पानी आए तो आपको कान से पस आती है, तो हम इस ऑपरेशन को एडवाइस करते हैं। Mastoidectomy तरह तरह की होती है, cortical mastoidectomy, modified radical mastoidectomy, combined approach tympanoplasty. इस तरह के ऑपरेशन में हम मैस्टॉइड बोन को ड्रिल करते हैं। Mastoidectomy ज़्यादातर जनरल एनेस्थीसिया देके होती है। कभी कभी अगर पेशेंट कोऑपरेटिव हो और जनरल एनेस्थीसिया में कॉन्ट्राइंडिकेशन हो तो हम कोशिश कर सकते हैं इसको लोकल एनेस्थीसिया में भी करने की। ज़्यादातर ये ऑपरेशन कान के पीछे से होता है। कान के पीछे से हम ओपन करते हैं और वहाँ पर मैस्टॉइड बोन को ड्रिल के साथ ड्रिल करते हैं। ड्रिल करके हम बीमारी को फॉलो करते हैं, कहाँ कहाँ पर आपके मैस्टॉइड एयर सेल्स डिजीज्ड हैं और बीमारी कहाँ कहाँ तक फैली हुई है। एक बार बीमारी को हम हटा देते हैं, फिर हम चेक करते हैं कान में क्या क्या चीज़ें हैं जो इंटैक्ट हैं, जो फंक्शनल हैं और जो डिजीज़ फ्री हैं। अगर ज़रूरत हो तो हम आपकी हियरिंग मैकेनिज्म भी रिपेयर करते हैं, जो टिम्पेनोप्लास्टी का प्रोसीजर है, जिसमें हम कोई आर्टिफिशियल इम्प्लांट भी लगा सकते हैं या आपकी वही वाली हड्डी अंदर वाली रीयूज़ कर सकते हैं उसको ड्रिल करके। कान के पर्दे में सुराख होता है, उसको हम नया पर्दा लेके रिपेयर करते हैं। Mastoidectomy करीब 2 से 2.5 घंटे का ऑपरेशन है, कभी कभी और भी समय लग सकता है। Mastoidectomy ऑपरेशन स्किल्ड सर्जन्स की सर्जरी है क्योंकि इसमें काफ़ी कॉम्प्लिकेशन हो सकती हैं। आपकी फेशियल नर्व डैमेज हो सकती है, आपके कान के सुनने की शक्ति कम हो सकती है, आपके कान में इन्फेक्शन हो सकती है और कभी कभी रेकरेंस हो सकती है कि बीमारी पूरी तरह से या तो नहीं निकल पाई पहली सर्जरी में, या पहली सर्जरी में निकल गई और कुछ टाइम के बाद दोबारा आ गई। सर्जरी के 5वें या 7वें दिन तक हम आपको दोबारा बुलाते हैं जब हम सूचर्स कट करते हैं। नॉर्मल रिकवरी टाइम 3 से 4 हफ्ते लगता है, जिसमें आपकी अंदर की कैविटी हील होती है, आपका लगाया हुआ ग्राफ्ट हील होता है और फिर आप पूरी तरह से ठीक होते हैं। Mastoidectomy surgery तभी एडवाइस की जाती है जब कान में फैलने वाली बीमारी हो जो आपके दिमाग की तरफ फैल सकती है, आपके फेशियल नर्व की तरफ फैल सकती है, आपके कॉक्लिया और वेस्टिब्यूल की तरफ फैल सकती है और काफ़ी डेंजरस कॉम्प्लिकेशंस कर सकती है। अगर आपको mastoidectomy surgery एडवाइस की है, मतलब आपके कान में खतरनाक कोई बीमारी है जिसको हम Unsafe CSOM कहते हैं, और अगर एडवाइस किया जाए तो आपको तुरंत से तुरंत ये ऑपरेशन कराना चाहिए।